जनवरी 2023 में संसद में शीतकालीन सत्र चल रहा था और राज्यसभा के सभापति नए नए बने थे जगदीप धनखड़। धनखड़ साहब बंगाल के राज्यपाल से प्रमोट होकर भारत गणराज्य के उपराष्ट्रपति बने थे और उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा का सभापति होता है। धनखड़ साहब के तारीफ में कुछ ही दिन पहले उनकी, उनके शपथ ग्रहण के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने संसद में कहा था कि जगदीप धनखड़ साहब को राज्यसभा में कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि यहाँ ज़्यादातर वकील हैं। लेकिन धनखड़ साहब दिक्कत राज्यसभा में सांसदों को नहीं, भारत की सुप्रीम कोर्ट को देने लगे। दरअसल जगदीप धनखड़ ने राज्यसभा अध्यक्ष की पीठ से ऐसी बात कह दी जिसने सुप्रीम कोर्ट की चूलें हिला दी। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूँ MANISH THAKUR और आप सुन रहे हैं सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच की टकराहट पर से निकलते उलझते सुलझते किस्से। जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सदस्य, पीठ से बैठकर उन्होंने कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम नहीं है, इस देश का संसद सुप्रीम है, देश की संप्रभुता की रक्षा संसद से है। और सच भी यही है। देश की संसद के लिए संविधान में साफ व्याख्या है कि हमारी संसद संप्रभुता संपन्न है और यदि हमारी संसद संप्रभुता संपन्न है तभी भारत गणराज्य संप्रभुता संपन्न है। लेकिन दो उन्नीस सौ तिहत्तर का एक फैसला, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, क्या भारत की संसद को संप्रभुता संपन्न रहने दिया? दरअसल जगदीप धनखड़ को इसी बात की पीड़ा थी और इसीलिए उन्होंने कहा कि संसद सुप्रीम है, सुप्रीम कोर्ट का जज सुप्रीम नहीं कि संसद के आदेश को पलट दे। उन्होंने फिर कहा कि सरकार और संसद यदि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं पलटती, इसका मतलब सुप्रीम कोर्ट ये न माने कि उसने वही सुप्रीम है। इतिहास में पहली बार 50 साल पूरे होने के क्रम में पहली बार ऐसा हुआ कि 1973 के kesavananda Bharati case पर के खिलाफ भारत के संवैधानिक पद पर बैठा कोई इतना वरिष्ठ व्यक्ति बोल रहा हो।
उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने कहा 1973 का चर्चित kesavananda Bharati case में आए सुप्रीम कोर्ट का फैसला से वे सहमति नहीं रखती। उन्होंने उस केस का जिक्र करते हुए कहा कि गलत मिसाल पेश की गई है। दरअसल kesavananda Bharati case 13 जजों का फैसला था, जिसमें 7 जजों ने पक्ष में, 7 और 6 विपक्ष में फैसला दिया। यदि सुप्रीम कोर्ट के तब के मुख्य न्यायाधीश इधर से उधर हो जाते तो फैसला बदल जाता। इसीलिए धनखड़ साहब कहते हैं कि फैसला भी 6 और 7 के बदले था। दरअसल kesavananda Bharati case केरल सरकार बनाम केशवानंद भारती के नाम से था, जो केशवानंद भारती केरल के एक मठ के प्रमुख थे और लैंड रिफॉर्म जो केरल सरकार लाई थी उसमें मठ की जमीन सरकार ने कब्जा कर ली। इसी के खिलाफ kesavananda Bharati सुप्रीम कोर्ट आ गए थे। केस तो केशवानंद भारती हार गए, लेकिन उनके इस शिकायत से भारत की सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम हो गई और कहते हैं इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने आम जनता के अधिकारों की रक्षा कर दी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मौलिक अधिकार जो इस देश की जनता का है उसे संसद नहीं बदल सकती। मतलब भारत जो एक लोकतांत्रिक गणराज्य है उसे नहीं बदला जा सकता। जो हमारा जो मौलिक अधिकार है संसद उसे नहीं बदल सकती। और इंदिरा गांधी जो फैसला लेकर के संशोधन आई कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है उसे नहीं बदला जा सकता। दरअसल यही पीड़ा सरकार की है कि सुप्रीम कोर्ट ने संसद के आदेश पर अक्सर कुंडली मार करके बैठ जाती है। दरअसल वो kesavananda Bharati case ही है जिसके बाद से संसद के हर संशोधन के खिलाफ हर मामला सुप्रीम कोर्ट आता है और फिर सुप्रीम कोर्ट संसद के हर संशोधन को का समीक्षा करती है। सही मायने में माना जाए तो ये संसद के का जो संप्रभुता का जो अधिकार संसद का है उसी की अवहेलना है। यही कारण है कि सीए हो या फिर किसान आंदोलन या फिर ट्रिपल तलाक, हर मामला जो संसद के द्वारा पास होती है, राष्ट्रपति का मुहर भी लग जाता है, फिर भी वो मामला सुप्रीम कोर्ट आता है, क्योंकि 1973 के kesavananda Bharati case में सुप्रीम कोर्ट ने 13 जजों के फैसले ने बहुमत से यह पास कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट संसद के हर फैसले की समीक्षा का अधिकार रखता है। समीक्षा इसलिए कि कहीं ये मौलिक अधिकार की अवहेलना तो नहीं है। कमाल की बात है कि अब तक सुप्रीम कोर्ट ने संसद के पास ज्यादातर पास ज्यादातर कानून पर को ओके किया है।
छह मामले पर टकराहट रही, लेकिन एक मामला सुप्रीम कोर्ट ने सीधे पलट दिया। वह मामला सुप्रीम कोर्ट के खुद से जुड़ा हुआ था, जुडिशियल रिफॉर्म, न्यायिक आयोग का मामला। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में जो भाई भतीजावाद चलता है, सुप्रीम कोर्ट में जो यह खेल चलता है कि एक जज का बेटा फिर जज बनेगा, उसका भतीजा या भांजा बनेगा, ये सरकार उसे रोकना चाहती थी। इसीलिए जुडिशियल रिफॉर्म लेकर के आई। उसमें न्यायिक आयोग की व्यवस्था है और उस न्यायिक आयोग में भारत के प्रधानमंत्री, नेता प्रतिपक्ष, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश और एक लीगल जानकार होगा। कुल पांच लोगों की वो कमेटी होगी और उसकी, उसके बहुमत के साथ जिस व्यक्ति को चुना जाएगा वह सुप्रीम कोर्ट का जज होगा। इससे सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम का अधिकार है वो छिन रहा था। सुप्रीम कोर्ट के पांच जज, सीनियर मोस्ट पांच जजों का कॉलेजियम होता है और पांच जज जिसे चाहते हैं उसे सुप्रीम कोर्ट या high court का जज बना सकते हैं। दरअसल इसी से शिकायत आती है कि अक्सर किसी चीफ जस्टिस का बेटा भविष्य में फिर चीफ जस्टिस बन जाता है। वर्तमान में भी जो चीफ जस्टिस हैं उनके पिता भी चीफ जस्टिस रहे हुए हैं। कई ऐसे जज हैं जिनके डायरेक्ट रिलेशन में जो उनके बेटे, भतीजे, भांजे इस तरह से सुप्रीम कोर्ट के जज बने, चीफ जस्टिस भी बने। न्यायिक आयोग का गठन इसीलिए था कि सुप्रीम कोर्ट में भाई भतीजावाद खत्म हो जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में यही एक मामला संसद द्वारा पास कानून है जिसको पूरी तरह से खारिज कर दिया गया। kesavananda Bharati case में भी संसद के उस आदेश को पूरी तरह से निरस्त नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने उस केस में भी माना कि संसद संविधान में संशोधन तो कर सकता है, मौलिक ढांचे को नहीं छेड़ सकता। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ये पावर धीरे धीरे पाया। उन्नीस सौ इक्यावन में जब पंडित नेहरू देश के प्रधानमंत्री थे तो उसी समय सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में एक मामला आया और तब सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया कि संसद के पास यह अधिकार है कि संसद कभी भी संविधान में संशोधन कर सकता है। इसके बाद फिर ये मामला उन्नीस सौ पैंसठ में आया। उन्नीस सौ पैंसठ में भी इसी तरह से एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने माना कि संसद को ये पूरा अधिकार है। वो मामला सज्जन सिंह बनाम स्टेट था। शंकर प्रसाद बनाम स्टेट संघ उन्नीस सौ इक्यावन का मामला और सज्जन सिंह बनाम संघ उन्नीस सौ पैंसठ का मामला, इन दोनों मामला में सुप्रीम कोर्ट ने संसद को सुप्रीम माना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की एक अपनी पावर बढ़ाने के लिहाज से उन्नीस सौ सड़सठ में एक हिस्टोरिकल फैसला गोलकनाथ केस में दिया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने संसद पर थोड़ी लगाम लगाने की कोशिश की, लेकिन इंदिरा गांधी सुप्रीम कोर्ट के इस लगाम को ध्वस्त करते हुए संविधान के आर्टिकल 24, 25 और 26 में संशोधन करके सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश को इस तरह से एक तरह से पलट दिया। उसी के परिणाम स्वरूप 1973 में Kesavananda Bharati case आया और इसमें एक वकील जो सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में सबसे अमर माने जाते हैं, नानी पालकीवाला, उनकी अलग से कहानी हमने आपको MANISH THAKUR SHOW में सुनाई थी कि किस तरह से नानी पालकीवाला का इंदिरा गांधी से नफरत के कारण संविधान के संशोधन की इतनी बड़ी ताकत सुप्रीम कोर्ट को मिल गई, संसद के पर कंट्रोल करने की ताकत सुप्रीम कोर्ट को मिल गई, सुप्रीम कोर्ट की संप्रभुता को कंट्रोल करने की ताकत सुप्रीम कोर्ट को मिल गई। दरअसल उपराष्ट्रपति इसी का विरोध कर रहे हैं कि इस देश की सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम तो हो सकती है, लेकिन संसद से बड़ी कैसे? क्योंकि संविधान के मूल ढांचे में तो यही कहा है कि we the people of India, मतलब इस देश की जनता ही सुप्रीम है और जनता तो सीधे संसद को चुनती है, सुप्रीम कोर्ट को नहीं। तो फिर सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम हुआ तो क्या सही मायने में संसद की संप्रभुता सुप्रीम कोर्ट ने कैद करके रखी हुई है? ये लड़ाई लगातार संसद और सुप्रीम कोर्ट के बीच इसी लिहाज से चल रही है। आज भी ये लड़ाई जारी है कि संसद द्वारा पास हर कानून पर यदि सुप्रीम कोर्ट कुंडली मार करके बैठ जाए तो जनता की चुनी हुई सरकार काम कैसे कर पाएगी। कार्यपालिका और न्यायपालिका की यह टकराहट निरंतर जारी है, जो सवाल उठाता है कि क्या भारत संप्रभुता संपन्न राष्ट्र सचमुच है या फिर उसके संप्रभुता पर सुप्रीम कोर्ट का नियंत्रण है। सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है या संसद सुप्रीम है? क्योंकि भारत के संविधान में दोनों को स्वतंत्र रखा गया है, लेकिन इतना तय है कि सुपरमेसी सुप्रीम तो संसद है। फिर संसद के बनाए कानून को यदि सुप्रीम कोर्ट समीक्षा करता है तो निश्चित रूप से कई बार यह साफ दिखता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है। यही पीड़ा लगातार उपराष्ट्रपति के अंदर दिखी है, जिस पीड़ा से वो संसद को अलग कर देना चाहते हैं ताकि इस देश में लोकतंत्र सुचारू रूप से चल सके। लेकिन kesavananda Bharati case, जिसने आम जनता के मौलिक अधिकार की रक्षा की है, उसका भी, उसकी भी अलग गाथा गाई जाती है। संसद के इतिहास में लगातार जिस तरह से इंदिरा गांधी सुपर पावर बन रही थी, सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले ने उस पर एक तरह से अंकुश लगा दिया। लेकिन क्या जो 73 में हुआ, जिसकी जय जय हुई, उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम हो रहा है? सुप्रीम कोर्ट को अपने गिरेवान में क्या नहीं झांकना चाहिए कि कॉलेजियम सिस्टम की जिद पर वो क्यों है? क्योंकि संविधान में संशोधन के जितने मामले सुप्रीम कोर्ट में आए, एक ऐसा मामला ही था जिसे सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरह से खारिज कर दिया, वो जुडिशियल रिफॉर्म का मामला है। संसद अब उसे फिर से लागू करना चाहती है और जो तेवर उपराष्ट्रपति ने दिखाई वो इसी बात को है। ये रोचक किस्से, ये सच्ची कहानी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।